हेलो फ्रेंड्स वागत है आप सभी का इस यूटूब चानल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के साथ एक खास रेमडी सेट करने वाली हैं जो कि आपके इसकीन को वाइटिंग करेंगा साथ ही आपके इसकीन पर डो डार्श सेगल और जो पीमपर से जूरी है व और फिर एक चमच आप आटा गेहूं के आटा लिजिए यह हमारे इसकीन को स्मूथ बनाने में और डार्श को अटाने में ब्लैक पार्ट को अटाने में बहुत ज़्यदा मदद करता है और फिर हम लेंगे इसमें लगभग आधार शुट्खी इसमें हम एड़ करेंगे हल् अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे फिरेंड यह रेमडी हमारे स्कीन को वाइट करने में बहुत ज़्यदा मदद कार होता है साथ ही यह रेमडी यह नुस्खा हमारे स्कीन को बहुत ज़्यदा वाइटिंग ग्लोइंग बनाने में मदद करता है तो फि तो इसमे गुलाब जनके ट़ोया करते हैं तो हम इस एक चमच गुलाब जल को एक कर रहे हैं इस गुलाब जनके स्किन और भी ज्यादा सुफ, मुलायम और भी ज्यादा सुंदर दिखने लगता है चलिए अब हम इसे अच्छे तरफ से मिक्स कर लेते हैं अब देख सकते हैं एक स्मूथली बहुत ही सुंदर पेस्ट हमारे सामने फेस पर बनके रेडी हो चुका है चलिए अब हम इसे लगाने के तरीका बताते हैं तो फ्रिंड अभी तक आप मेरी यूटूब कैनल पर हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी से लाइक, शेर, कमेंट्स कर देजिए और चानल को सब्सक्राइब भी कर लेजिए उन्युदए चक्します, सबसे पहले आप इस रेमडि को जहाँ आप यूज करते हैं उसस्किं को साफ कर लिजाए अगर आप अपने फیस को साफ कर दे ना चाहते हैं तो आप अपने फिस्ट को सबसे पहले फिस्ट वा से साफ किजीए और इसके बाद इस remedy के यूज कीजिए आप इसका यूज इस तरीके से कर सकते हैं मोटे परत लगा लिजिए और फिस इसे सुखने दीजिए अगर आपके इसकी ब्लैक है बहुत ज़्यादा डार्क है अगर आप वाइट श्मूथ बनाना चाहते हैं तो इस नुसका को एक बार जरूर ट्राइ कीजिए और जब ये नुसका सुख जाए लगाए इसे 30 मिनाट तक छोड़िए तो फिर इसे हलका पानी डाल कर इसे गिला कर लिजिए फिर कोटन के मदद से इसे हटा दीजिए फिर देखिए आपके ऐसा अगर आप 10 दिन करते हैं तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा वाइट हो जाएगा और आपकी स्किन स्मूथ और जो आपके स्किन पर पिमपर्स डार्स गल है वो सारे चीज़ से आपके परसानी से छुटकारा मिल सकती है तो फ्रेंट आई होप आपको वीडियो आज के मेरी पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो लाइक से और कमेंट करना बिल्कुल मत पुलिएगा साथ इस चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नेक्स टॉपी के साथ तक ले बाबाय टेक्यार